हेलो एवरीवन, आप सभी का स्टूडेंट एक्स में स्वागत है। तो चलिए आज हम देखेंगे अगला नेक्स्ट क्वेश्चन जो पिछले क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था, उसके आगे वाले क्वेश्चन देखेंगे। तो अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो अब देखते हैं कि जठर रस, यानी कि अगला क्वेश्चन है कि जठर रस की अम्लीयता किसके कारण कारण है, यानी कि सेलम से पहले आप, आपका ऑप्शन है सेलम, पेप, पेप्सिनोजेन, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और इनमें से कोई नहीं। तो आपका ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, यानी कि ये आपका हो जाएगा सी नंबर। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन जो है वो आपका है, अगला क्वेश्चन है कि मृतजीवी पोषण में भोजन का पाचन कहाँ होता है, यानी कि जो मरे हुए जीव होते हैं, मृत जो मरे हुए जीव को खाते हैं उनमें भोजन कहाँ होता है, यानी कि उनके ऑप्शन आपका है कोशिका के बाहर, कोशिका में, पाचन तंत्र में, इनमें सबसे सभी। तो इसका जो आंसर होगा वो आपका होगा कोशिका के बाहर, यानी कि ए नंबर होगा, इसका आंसर होगा आपका ए नंबर। अब चलिए हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो जो अगला क्वेश्चन है वो है आपका कि आमाशय से कौन सा अम्ल स्रावित होता है, यानी कि जो आमाशय है उससे कौन सा जो अम्ल है आपके से निकलता है। तो आपका पहला जो ऑप्शन है वो है H two S O four, H C L, H N O three और एच एन ओ टू, यानी कि आपको बताना है कि इसमें कौन सा अम्ल निकलता है। तो इसमें से जो अम्ल निकलता है वो निकलता है आपका एच, ये हो जाएगा आपका एच सी एल निकलता है, यानी कि ऑप्शन क्या हो गया आपका बी नंबर हो गया। अब हम चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन जो है ये है आपका कि प्राकुरर का मुख्य कार्य क्या है। प्राकुरर यानी कि विली का मुख्य कार्य भोजन पदार्थ का पाचन, पचित भोज्य पदार्थ का अवशोषण, भोज्य पदार्थ का हस्तांतरण और अवशिष्ट पदार्थों का निष्कासन। तो अब जो अगला क्वेश्चन है ये हो गया, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा पचित भोजन का अवशोषण, यानी कि पचित भोजन का अवशोषण के बारे में अगर बात करें तो कौन सा हो गया आपका हो गया बी नंबर। अब चलिए हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है अगला जो आपका क्वेश्चन है ये है कि निष्क्रिय पेप्सिनोजेन को सक्रिय पेप्सिन में कौन बदलता है, यानी कि आपको बताना है कि जब पेप्सिनोजन होता है उसको सक्रिय रूप में कौन परिवर्तित करता है, यानी कि म्यूकस, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल अपने आप बदलता है, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, यानी कि आंसर आपका हो जाएगा बी नंबर। अब चलिए हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन जो है आपका है पाचन का उद्देश्य है, यानी कि अब इसमें ऑप्शन देखते हैं, भोजन के जटिल तत्वों का सरल तत्वों में विखंडन, सरल तत्वों का सुचारू रूप से अवशोषण, और सी है भोजन से ऊर्जा की प्राप्ति, इनमें से सभी। तो ये जो है आपका ऑप्शन हो गया, ये हो जाएगा इनमें से सभी, यानी कि इस ये होगा आपका डी नंबर। अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला जो क्वेश्चन है आपका वो है छोटी आंत में पूर्ण रूप से पचा भोजन क्या कहलाता है, यानी कि जो हम खाना खाते हैं वो हमारे छोटी आंत में जब जाता है तो उसमें जब पूर्ण रूप से पच जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं। पहला ऑप्शन है आपका काइम, काइलोक्राइ, काइलोमाइक्रान, चाइल, चाइल और इनमें से कोई नहीं। तो ये जो आपका ऑप्शन हो जाएगा ये हो गया चाइल, यानी कि आपका ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर। अब चलिए हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन देखिए, चलो देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो है आपका कि दंत क्षरण यानी कि दंत क्षय क्या है, यानी कि जब दांत आपका देखा होगा बहुत सारे छोटे बच्चों के दांत सड़ने लगता है, उसी को दंत क्षरण कहा जाता है, यानी कि दंत क्षय कहा जाता है। दांत का टूटना, डेंटिन और इनेमल का मृदुकरण, दांत की सफाई करना, इनमें से कोई नहीं। तो अब इसका आंसर हो जाएगा आपका डेंटिन और इन, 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 इनेमल का मृदुकरण, यानी कि आ, आपका आंसर हो जाएगा यहाँ से बी नंबर। या चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दांत के इनेमल को मृदुकरण कैसे हो जाता है? यानी कि अब आपका ऑप्शन है जीवों द्वारा उत्पन्न अम्ल से, टूथपेस्ट से, भोज्य प, प, भोज्य द्वारा उत्पन्न अम्ल से, इनमें से कोई नहीं। तो अब हम इसमें देखेंगे तो ये जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा जीवाणु द्वारा उत्पन्न अम्ल से, यानी कि ये जो आपका आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ए नंबर, यानी कि पहला जो है वही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए तो हम आगे बढ़ते हैं। अगर इससे पहले अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को लाइक कीजिए, वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और हम चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि दंत प्लांक कैसे बनता है, यानी कि दंत प्लांक जो कैसे बनता है उसके बारे में बात कर रहा है। तो मुख्य खा, खा, खाद्य कणों एवं जीवा जीवाणु से। दूसरा जो ऑप्शन है आपका टूथपेस्ट से, तीसरा जो ऑप्शन है जीवाणु के क्षय से, और चौथा जो है इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि इसमें से क्या होगा। तो इसमें से जो आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा मुंह के खाद्य एवं जीवाणु से, यानी कि आपका आंसर ए हो जाएगा। तो चलिए इसी के साथ ये क्लास खत्म होता है, फिर हम मिलेंगे अगले क्लास में। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए कि वो भी आप इसका लाभ उठा सकें। तो चलिए फिर मिलते हैं हम अगले क्लास में।